कौन सी साउथ एक्ट्रेस मीराबाई के रोल के लिए सही चॉइस होने वाली है फिल्म radhe shyam में? किसके साथ प्रभास की केमिस्ट्री मैच कर सकती है? जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और हमारे चैनल बॉलीग्रैड स्टूडियोज को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी हम आपके पसंदीदा स्टार्स की फिल्मों के बारे में अपडेट्स डालें तब आप ही वो सब पहले से जान पाएं। दोस्तों, लव ट्रायंगल्स एक बहुत ही ट्रिकी स्पेस रह सकता है, खास करके एक्टर्स के लिए। कई सारे एक्टर्स ज़्यादातर लव ट्रायंगल्स का हिस्सा होने में सहमत नहीं होते, क्योंकि उनमें एक इनसिक्योरिटी होती है कि कहीं वो इतने सारे एक्टर्स के बीच छुप ना जाए। ऐसी ही एक क्लासिक एग्जाम्पल है कुछ कुछ होता है कि कास्टिंग में। शाहरुख खान और काजोल तब तक दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे में काम कर चुके थे और उनकी केमिस्ट्री की बहुत तारीफ हुई थी, और तभी उनके क्लोज फ्रेंड करण जौहर ने उन्हें कुछ कुछ होता है में लीड पेयर के लिए ले लिया और फिर शुरू हुआ एक बहुत बड़ा सिलसिला। तब्बू, मनीषा कोइराला, करिश्मा कपूर, रवीना टंडन, ट्विंकल खन्ना जैसी कई एक्ट्रेसेस ने रोल को करने से इनकार कर दिया था। इसका एक प्राइम रीज़न ये था कि फिल्म में टीना का किरदार का स्क्रीन टाइम बहुत कम था। ऐश्वर्या रोल के लिए मंजूर थी, मगर फिर डेट्स इशू के चलते वो भी ये किरदार नहीं कर पाई। बाद में जब रानी मुखर्जी को फिल्म ऑफर हुई तब उन्होंने करण को एक कमरे में बुलाकर पूछा कि एस आर के और काजोल की मौजूदगी में वो कैसे अच्छे से नजर आएंगी फिल्म में। तब करण ने उन्हें कहा कि उन्हें इस बात के लिए फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और बाद में रानी टीना के रोल में बहुत खूबसूरती लाकर दिखा पाई और उनका करियर उसी के बाद टेक ऑफ कर गया। फिर दिल तो पागल है में भी करिश्मा के रोल के लिए जूही चावला, काजोल, मनीषा कोइराला, उर्मिला मातोंडकर ने इनकार कर दिया था और आखिर में रोल मिला करिश्मा को, जिसको इस फिल्म के लिए नेशनल अवार्ड मिला। ये सारी फिल्में भी परफेक्ट हो पाई क्योंकि फिल्म की सपोर्टिंग एक्ट्रेसेस भी उतनी ही अच्छी थी जितने की बाकी के एक्टर्स। तो ठीक उसी तरह radhe shyam को भी कुछ कुछ होता है और दिल तो पागल है जैसी फिल्मों की तरह आइकॉनिक होने के लिए चाहिए एक अच्छी कास्टिंग मीराबाई के रोल के लिए, जो कि फिल्म के जरिए अपने किरदार में एक सेंसिटिविटी और दर्द ला सकेंगी। साउथ में अगर ढूंढा जाए तो इस फिल्म के लिए सही रहेंगी केवल कीर्ति सुरेश। कीर्ति सुरेश को अपनी फिल्म महानटी के लिए national award for best actress मिला था और हमें यकीन है कि कीर्ति इस रोल को अच्छे से निभा पाएंगी। अगर बॉलीवुड में ढूंढा जाए तो शायद इस रोल के लिए परफेक्ट रह सकती है मालविका मोहन, जो कि साउथ की फिल्मों में तो काम करती ही है, साथ में ही बॉलीवुड में भी बियॉन्ड द क्लाउड्स और अपकमिंग युद्रा का हिस्सा रह चुकी है। आप बताइए दोनों में से बेटर चॉइस कौन है? हमें कमेंट्स में अपनी राय बताइए कि आपके अनुसार कौन सी एक्ट्रेस मीराबाई के रोल में फिट रहेंगी और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।